प्रशासन की तमाम कोशिशों के बावजूद भी संकीर्ण मानसिकता के कुछ लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं। मामला मेरठ के थाना सिविल लाइन क्षेत्र का है, जहां बजरंग दल के पदाधिकारी पर एक बच्चे के साथ कुकर्म करने का आरोप है। आरोप है कि खुद को बजरंग दल के संगठन मंत्री बताने वाला राहुल ने बहला फुसलाकर बच्चे के साथ कई बार कुकर्म किया और अब जब बच्चे ने पूरी कहानी अपने परिजनों को सुनाई तो उनके पैरों तले से जमीन खिसक गई। वहीं शिकायत मिलने के बाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
अक्सर सामने उनके यहाँ उनके ऑफिस चला जाता था मतलब पतंग उड़ाने के लिए, लूटने के लिए। तो काफ़ी दिनों से मामला कल ही पता लगा है कि काफ़ी दिनों से वो उसके साथ दुष्कर्म कुकर्म कर रहा था।
फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर जल्द ही फरार अभियुक्त की गिरफ्तारी का आश्वासन दे रही है। Punjab Kesari Tv के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।